नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हो एक ranveer allahbadia का वीडियो, यानी कि hindi beerbiceps, यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन की बात तो होगी ही। आज हम बात करने वाले हैं best fat loss workout for both men and women, easy fat loss done at home. हाँ जी, पहले तो आपको यह जानना है कि मैं भी एक मोटा सांड हुआ करता था और वहां से लेकर मैं यहां तक पहुंचा इस वर्कआउट के बदौलत। तो दोस्तों, आपकी लाइफ की अल्टीमेट फैट लॉस सीक्रेट है ये। Easiest and best fat loss exercise is a combination of resistance training plus cardio training. आपको यह जानना है कि मैंने बहुत लोगों को उनकी वेट लॉस जर्नीज में हेल्प किया है। मैं करंटली मेरी पहली वेट लॉस की बुक लिख रहा हूं और लाइफ की सबसे बड़ी वेट लॉस सीक्रेट है ये। देखो, एक तो ऑब्वियसली मैं डाइट के बारे में बात नहीं कर रहा हूं आज, बस एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं। Best fat loss exercise is resistance training plus occasional cardio. तो चलो ब्रेक डाउन करते हैं इस सेंटेंस को। पहले ओकेजनल कार्डियो की बात करते हैं। यार पहले कार्डियो की बात करते हैं। कार्डियो होता क्या है? कार्डियो एक ऐसी प्रकार की एक्सरसाइज होती है जहां आप अपने हार्ट को वर्कआउट दे रहे हो, आप अपनी बॉडी को एक्सर्ट कर रहे हो। ये एक्सर्शन हो सकती है running, swimming, skipping, cricket, football, कोई भी स्पोर्ट, डांसिंग भी हो सकती है, वॉकिंग भी एक कार्डियो एक्सरसाइज होती है। कार्डियो में क्या होता है बेसिकली, आपकी पूरी बॉडी को एक वर्कआउट मिलता है, पर focus of the workout is on your heart. इसका मतलब है कि ये एक्सरसाइजेस करने की वजह से आप अपनी हार्ट बीट बहुत ज्यादा इंक्रीज कर रहे हो, आप अपनी ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज कर रहे हो और उसकी वजह से आपकी बॉडी से कैलोरीज बर्न ऑफ हो जाते हैं। अच्छा चलो एक और साइंटिफिक चीज के बारे में बात करते हैं। अगर आपको सच में फैट लॉस करना है तो you have to only follow one rule, which is your calories out need to be more than your calories in. इसका मतलब है कि आप दिन में जो भी एक्सरसाइजेस कर रहे हो, जो भी एक्टिविटीज कर रहे हो, उनमें आपको अपनी बॉडी से कैलोरीज बर्न करने हैं। जो आप खाना खाते हो उससे आपकी बॉडी के अंदर कैलोरीज जाती हैं। कैलोरीज एक एनर्जी पैकेट होती है। तो मान लो कि जब आप खाना खा रहे हो आपकी बॉडी में आप बहुत ज्यादा एनर्जी पैकेट्स डाल रहे हो, और जब आप एक्सरसाइज कर रहे हो आप अपनी बॉडी से एनर्जी पैकेट्स निकाल रहे हो। तो जब भी आप स्विम कर रहे हो, दौड़ रहे हो, वॉक के लिए जा रहे हो, आप अपनी बॉडी से वो एनर्जी पैकेट फेंक रहे हो। अगर आपने ज्यादा एनर्जी पैकेट फेंके और अगर आपने अपने बॉडी में कम एनर्जी पैकेट डाले, इसका मतलब होगा कि आपका वेट लॉस हो जाएगा, आपकी बॉडी से फैट भी चली जाएगी। क्योंकि फैट होती क्या है? फैट होती है one collection of all these excess energy packets. अगर आपने अपनी पूरी लाइफ में ना बहुत ज्यादा एनर्जी पैकेट्स खाए हैं, बहुत ज्यादा कैलोरीज खाए हैं, डिजर्ट खाया है, जंक फूड खाया है, होटल का खाना खाया है, आपकी बॉडी में बहुत ज्यादा एनर्जी पैकेट्स है और कार्डियो की बदौलत आप वो पैकेट्स को लेकर फेंक रहे हो। जब आप वो फेंकोगे तो आप अपना बॉडी का फैट भी फेंक रहे हो, आप अपने बॉडी से कैलोरीज बर्न ऑफ कर रहे हो। ओके, सो ये गोल्डन रूल क्लियर हो गया। बेसिकली आपको अपनी बॉडी से कैलोरीज बाहर फेंकने हैं। जब आप कार्डियो कर रहे हो तो ऑब्वियसली आप एक्सर्ट कर रहे हो अपनी बॉडी को, आपकी बॉडी की टेम्परेचर ज्यादा हो जाती है, आप अपने मसल्स को यूज कर रहे हो और वो प्रोसेस के दौरान आप कैलोरीज बर्न कर रहे हो। Okay, this is called active burn of calories.
इसका मतलब ये है कि जब आप वो एक्सरसाइज कर रहे हो ना, तब आपके बॉडी से कैलोरीज बर्न हो रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा मेथड होता है कैलोरीज बर्न करने का। तो ये जो अंकल लोग होते हैं ना जो बोलते हैं अरे यार you know I am very fit, मैं हर सुबह एक वॉक के लिए जाता हूं, वो भी कार्डियो का यूज कर रहे हैं कैलोरीज बर्न ऑफ करने में। पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब आप एक्चुअली कार्डियो एक्सरसाइज कर रहे हो ना, वो आपके फैट लॉस के लिए सबसे बेस्ट एक्सरसाइज नहीं होती। ये वीडियो का की पॉइंट है, आपके फैट लॉस के लिए सबसे बेस्ट एक्सरसाइज होती है resistance training plus little bit of cardio. तो चलो resistance training के बारे में बात करते हैं। क्या होती है resistance training? Resistance training is one of these exercises. हम बात कर रहे हैं Weight Training के बारे में, Calisthenics या फ्री बॉडी ट्रेनिंग के बारे में, या योगा के बारे में। इन तीनों एक्सरसाइज के फॉर्म्स में हम क्या कर रहे हैं, हम अपने मसल्स पर एक लोड डाल रहे हैं। तो मान लो कि मैं एक डंबल उठाता हूं, ठीक है, मैंने हाथ से डंबल उठाया और उसकी वजह से आपके बाइसेप पर ज्यादा लोड आ रहा है। जब आपके बाइसेप पर लोड आएगा तो बाइसेप के अंदर क्या हो रहा है, बाइसेप के अंदर आपके छोटे छोटे जो मसल के सेल है वो थोड़े से फट रहे हैं, वो थोड़े से डैमेज हो जा रहे हैं। इतने डैमेज नहीं हो रहे हैं कि आपको इंजरी हो जाए, पर थोड़े से डैमेज हो रहे हैं, उनमें माइक्रो टेयर्स आ गए हैं आपकी Weight Training की बदौलत। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है, जब आप अपनी बॉडी में माइक्रो टेयर्स ला रहे हैं, आप अपने मसल्स में माइक्रो टेयर्स ला रहे हैं, तब आपकी बॉडी कैलोरीज बर्न करेगी जरूर, एक्टिव बर्न होगी आपकी कैलोरीज की। यानी कि जब आप वो वेट उठा रहे हो, obviously you need calories to pick up that weight. जब आप वेट उठा रहे हो ना, आपके बॉडी से कैलोरीज जरूर बर्न हो जाएंगे, पर आपके बॉडी में ना माइक्रो टेयर्स भी हो रहे हैं। और ये माइक्रो टेयर्स ही सबसे इंटरेस्टिंग चीज होती है, क्योंकि to repair micro tears it takes up to 48 hours. यानी कि 2 दिन बाद, आपकी एक्सरसाइज सेशन के 2 दिन बाद भी वो माइक्रो टेयर्स रिपेयर हो रहे हैं। और जब भी आपकी बॉडी के माइक्रो टेयर्स की रिपेयर हो रही होती है, या जब भी आपकी इंजरी की रिपेयर हो रही होती है, आपके बॉडी के अंदर फिर से कैलोरीज बर्न हो जाते हैं। इसे हम कहते हैं पैसिव बर्न ऑफ कैलोरीज। यानी कि 2 प्रकार के बर्न होते हैं, एक एक्टिव बर्न होती है एक्सरसाइज के दौरान और दूसरी बर्न होती है पैसिव बर्न। तो एक तो जब आप डंबल उठा रहे हो, या जब भी आप पुशअप कर रहे हो, या जब भी आप योगा के आसन कर रहे हो, तब एक्टिव बर्न जरूर होगी, और उसके बाद भी एक्सरसाइज सेशन के बाद भी एक पैसिव बर्न होगी रिपेयर में। Compare that to cardio. Cardio में सिर्फ एक एक्टिव बर्न होती है। एक बार आपने अपने हार्ट को वर्कआउट दे दिया, हार्ट में तो माइक्रो टेयर्स नहीं होते, आपके ब्लड सर्कुलेशन की वजह से माइक्रो टेयर्स नहीं होते, वहां सिर्फ एक एक्टिव बर्न होती है। पर Weight Training या कोई भी और resistance training के टेक्निक के दौरान माइक्रो टेयर्स होते हैं और 2 प्रकार के बर्न्स होते हैं। यानी कि अगर आपको सच में सबसे जल्द ही फैट लूज करना है, अगर आपको पतला बनना है, अगर आपको इन शेप आना है, अगर आपको मसल बिल्ड करना है, सेक्सी लगना है, तो आपको क्या करना चाहिए? Resistance training. अगर आपने अपने resistance training के साथ थोड़ा कार्डियो भी कर लिया, इसका मतलब यह है कि आप दुनिया के सबसे अच्छे fat loss workout को फॉलो कर रहे हो।
आपको ये ध्यान में रखना है कि हाँ, मैं जरूर कहता हूं कि जिम ज्वाइन करना जरूरी नहीं है, पर अगर आपने जिम ज्वाइन किया, अगर आपने थोड़ा सा फ्री बॉडी एक्सरसाइज का प्रोग्राम फॉलो किया, अगर आपने एक योगा क्लास ज्वाइन कर लिया और उसके साथ थोड़ा सा कार्डियो भी कर लिया, हफ्ते में मान लो 1-2 बार कार्डियो और 3-4 बार Weight Training या resistance training, that will be the fastest fat loss method. यही आपको याद रखना है कि ज्यादातर इंडियंस ना जिम को एक ऐसे तरीके से देखते हैं कि अरे जिम में कौन जाएगा, बॉडी बिल्डर्स जाएंगे। पर जिमिंग सिर्फ बॉडी बिल्डर्स के लिए नहीं होती। Gymming is the most natural exercise, resistance training होती है। जब हम इवॉल्व हो रहे थे ना मंकीज से, जब हम केवमैन थे, तब हमारी एक्सरसाइज क्या होती थी? जब हम एक जगह से दूसरी जगह चल के जाते थे या जब हम हंटिंग के लिए जाते थे और एनिमल्स को मारते थे अपने फूड के लिए, तब हमारी बॉडी की एक्सरसाइज हो रही होती थी, तब हमारी बॉडी एक्टिव हो रही होती थी। पर with time, with technical advancements, हम एक ऐसे युग में रह रहे हैं जहां हम अपनी बॉडी को एक्सर्ट नहीं करते। और बहुत लोगों को लगता है कि हाँ यार, मैं मॉर्निंग में वॉक के लिए चला गया या इवनिंग में वॉक के लिए चला गया तो वो काफी है, but that is not true. आपकी बॉडी बिल्ड क्यों हुई है? आपकी बॉडी बिल्ड हुई है एक्सर्शन के लिए। When you exert your body, you are maximizing your potential. जितनी भी आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ और फिजिकल स्पीड की कैपेबिलिटी है, आप वहां तक पहुंच सकते हो resistance training की बदौलत। अगर आपको resistance training के बारे में ज्यादा जानना है तो जरूर हमारी इंग्लिश प्लेलिस्ट देख लीजिए। और अगर आपको सिर्फ होम वर्कआउट्स के बारे में जानना है, जहां आपको इक्विपमेंट भी नहीं चाहिए, हमारे होम वर्कआउट्स की प्लेलिस्ट देख लीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर थम्स अप दे दीजिए, ranveer allahbadia चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Until next time guys, remember the time is now.